गायत्री शक्तिपीट की ओर से आज पुषकर के गुरुद्वारा बस स्टेंड के पास इस्तित गायत्री शक्तिपीट से दिव्वे जोती कलश यात्रा का शुभारम हुआ पुषकर राज की परक्रमा करके राजस्तान के सातों संभागों के लिए या दिव्य जोती कलश रवाना हुए हैं दिव्य जोती कलश यात्रा गाहितरी सक्टिपीड पुषकर से ये प्रारम होने जारी है राजस्तान भर के साथ संभागों में साथ दिवे जोती कलस आज अभी बारा सवा बारा बजे पूजर के साथ कुषकर में कुषकर राज के परिक्रमा करते वे प्रस्तान करेंगे और ये अलग-लग संभागों में जाकर जो दिवे जोती अखट दिवाग जिसके समुक यूगरी से पंडिश्री राम सर्मा अचारी जी ने 24 साल तक 24 गाहितरी महामंत्र के 24 महापुरुष्टरन किये और वो तब से लेके अब तक सांतिकों धरी द्वार में अखट दीपक के रुपे फ्रजलित है जहां पर हजारों के संख्याओं में साधनाय संचालित होती आ रही है उसी के सताबदी वर्स इस वर्स 2026 में मनाई जा रही है सायोग है कि आचारे श्री की सायोगी नी धरम पत्नी बंदनिया माता भगवती दिवी सर्मा उनकी भी जनम सताबदी वर्स है तो ये अखंड दिपग और माता जी के जनम सताबदी वर्स के अंदर ये आज यहां पुष्कराज से ये दिवी जोती कलस पूरे राजस्तान में गूमेंगे राजस्तान में नहीं पूरे भारत वर्स में भी अलगलग शित्रों में ये काम होने जा रहा है करीब सवा साल तक ये 22 जनवरी 2026 तक ये रत हर गाव और हर राड़ी में जाएंगे और वहां पर उनका आचारी स्री का जो संकल्पित है कि मनिश्य में देवतों का उदे हो और धरती पर स्वरुक का उतरन हो इसके लिए विविन कारिकरम होंगे दीव्यग्यों के मात्यम से और वहां पर लोक शिक्षण का कारिये क्या जाएगा इन दिवे जोती कलस जात्रा के लिए कारिकरम को सब्भार्म के लिए स्रीमाल योगिंद्र गो है उसके साथ में श्री ओम प्रकासी अगरवाल जो आपका नाम दोक्ट्टर सुरीश वैश्णौभ त्वाई ते शक्ति बिल्ग उसकार